हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Dhairya Classes में। environmental studies में हम देख रहे थे water pollution and control boards के बारे में। हमने water pollution and water prevention and control के बारे में एक्ट देखा था लास्ट लेक्चर में। आज हम उसी में उसके कंट्रोल बोर्ड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं कि वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए कुछ बोर्ड बनाए गए हैं, उनके काम क्या हैं वो हम देखने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर, जो कि है water control board पे। water control board को शॉर्ट फॉर्म में आप PCB के एब्रीविएशन से लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा lecture. Function of the pollution control board. The government has given the necessary powers to the PCBs to deal with the problems of the water pollution in the country. अर्थात सरकार ने PCB को देश में जल प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए ज़रूरी अधिकार दिए हैं। वो अधिकार कौन-कौन से हैं वो हम आगे देखते जाएंगे और समझते जाएंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहला काम क्या है इनका, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि समस्या से निपटने के लिए, कौन सी समस्या, प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए ही उनको अधिकार दिए गए हैं। The government has also suggested penalties for violations of the provisions of the act. मतलब सरकार ने अधिनियम के प्रावधानों के उल्लंघन के लिए दंड का भी सुझाव दिया है। दंड मतलब पेनल्टी, पेनल्टी मतलब दंड, मतलब वो दंड किसी भी प्रकार का हो सकता है, जैसे कि आर्थिक दंड भी होता है, शारीरिक दंड भी होता है। आप उसको कुछ महीनों की जेल हो सकती है, कुछ सालों के लिए भी जेल हो सकती है, या फिर उनको कुछ जमानत देना पड़ेगा, इस तरीके से। और किनको जमानत देना पड़ेगा, जो प्रदूषण के एक्ट में जो भी काम लिखे गए हैं उनका उल्लंघन करेंगे, मतलब प्रदूषण फैलाने में बहुत ज़्यादा उनका योगदान होगा, ठीक है, उन सबको ये दंड दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये कौन बताएगा, सरकार बताएगी, ठीक है। उनके अधिनियम में जो भी, अधिनियम मतलब एक्ट में जो भी मेंशन है उसके अकॉर्डिंग जब कोई काम नहीं करेगा तो ये दंड मिलेगा। हम देखते हैं कंट्रोल बोर्ड्स। कंट्रोल बोर्ड जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला जो है वो central control board होगा और दूसरा जो है वो स्टेट कंट्रोल बोर्ड होगा। central control board का काम होगा सेंट्रल लेवल पे पूरे प्रदूषण के बारे में डेटा एकत्र करना और उसे सॉल्यूशन के लिए कुछ एडवाइस बताना स्टेट को या गवर्नमेंट को, ठीक है। और स्टेट बोर्ड का भी वही काम है, लेकिन ये सेंट्रल बोर्ड के साथ कोऑर्डिनेट करके काम करेगी और ये स्टेट पे नज़र रखेगी, ये डायरेक्ट स्टेट पे नज़र रखेगी और सेंट्रल बोर्ड इनके थ्रू बड़े लेवल पे काम करेगी। ओके, तो आज हम देखते जा रहे हैं central control board के बारे में। स्टेट बोर्ड को हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो central control board के फंक्शंस देखते हैं, क्या है इसके function. It has power to advise the central government. इसके पावर क्या है, ये किसको एडवाइस दे सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस दे सकता है। ऑन एनी मैटर, किसी भी मामले में, ठीक है, concerning the prevention and control of water pollution. क्योंकि हम वाटर पोल्यूशन के बारे में अभी पढ़ रहे हैं, हमने लास्ट इंट्रोडक्शन क्लास में भी वाटर पोल्यूशन के बारे में देखा था, तो इसीलिए हम यहाँ पे वाटर पोल्यूशन के कंट्रोल बोर्ड्स के बारे में ही बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वाटर पोल्यूशन के लिए जो भी प्रिवेंशन हो सकता है, उसकी रोकथाम से लिए के लिए या उसके नियंत्रण से संबंधित किसी भी मामले में किसको एडवाइस कर सकता है, सलाह दे सकता है, गवर्नमेंट को। कौन? PCB, वो भी central control board, ठीक है, PCB में भी central. The board coordinates the activities of the state boards and also resolves disputes, ठीक है। ये बोर्ड जो है वो क्या करेंगे, बोर्डों की गतिविधियों का समन्वय करता है। बोर्ड राज्य बोर्डों की, कौन से, सेंट्रल बोर्ड के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये किससे कोऑर्डिनेट करेगा, राज्य बोर्ड से, मतलब स्टेट बोर्ड से, ठीक है, और विवादों का समाधान भी करता है, ठीक है। मतलब ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलजुल के ही काम करेंगे और प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण करेंगे वाटर पोल्यूशन की। अब आगे देख लेते हैं, it it can provide technical assistance, मतलब ये टेक्निकल इश्यूज पे भी काम करेगा। कौन? Central control board. And guideline to the state board to carry out investigations and research relating to water pollution and organizes training program. Training क्या करेगा, ये ट्रेनिंग देगा किसको, people involve in this process. इसको अब थोड़ा सा और अच्छा समझ लेते हैं कि क्या होता है। मतलब जब भी जल प्रदूषण की बात की जाएगी तो उससे संबंधित जांच और अनुसंधान करने के लिए के लिए राज्य बोर्ड को तकनीकी सहायता, क्या करेगा इसको, तकनीकी सहायता, मतलब हमें किसी भी काम को करने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। हम जब भी कोई काम स्टार्ट करते हैं तो आपको कुछ ना कुछ इक्विपमेंट चाहिए रहता है। जस्ट लाइक अगर आप स्टडी भी करना चाह रहे हैं, आप पढ़ाई करने के लिए भी बैठ रहे हैं, तो आपको पेन, पेंसिल, कॉपी, पेपर, इस तरीके की बुक्स, चीज़ें ज़रूरत होती हैं। आजकल हमें ऑनलाइन हमारी पढ़ाई होती है तो हमें इंटरनेट की भी ज़रूरत है, इंटरनेट कनेक्शन के लिए मोबाइल के लिए भी ज़रूरत है। तो इस तरीके की चीज़ें क्या हो गई, टेक्निकल चीज़ें हो गई। तो इस तरीके की सहायता कौन प्रोवाइड कराएगा, कंट्रोल बोर्ड प्रोवाइड कराएगा, ठीक है, और दिशा निर्देश भी प्रदान करेगा। और इस प्रक्रिया में शामिल लोगों के लिए, मतलब क्या कहें, टेक्निकल अगर सहायता दे रहा है तो टेक्निक टेक्निकल चीज़ों को ऑपरेट करने के लिए, टेक्निकल चीज़ों को ऑपरेट करने के लिए वो काम कैसे करते हैं ये भी तो सीखना पड़ेगा। और इन चीज़ों को सिखाने के लिए वो क्या करेंगे, प्रशिक्षण देंगे। क्या करेंगे, प्रशिक्षण देंगे। और प्रशिक्षण देने के लिए कुछ भी प्रोग्राम एक कुछ प्रोग्राम आयोजित करेंगे और उन्हें प्रशिक्षण देंगे। जैसे कि आपको अगर मोबाइल ऑपरेट करना नहीं आता है या फिर पर्टिकुलर कोई एप्लीकेशन है, इस प्रदूषण को रोकथाम करने के लिए कोई एक कंट्रोल बोर्ड ने क्या किया, एक एप्लीकेशन बनाया। उस एप्लीकेशन में कुछ अलग तरीके के फंक्शन होंगे कि उसमें आपको कैसे लॉगिन करना है, कैसे आपको उसमें शिकायत दर्ज करा सकते हैं या कैसे उसमें आप सलाह दे सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैसे रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी, उन चीज़ों को जैसे आपको आधार की ज़रूरत होती है, आपको डे-, डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत होती है, तो इन सब चीज़ों को कैसे उसमें फिल करना है और आपको शिकायत करना है तो किससे शिकायत करनी है, कंट्रोल बोर्ड में भी किसके, क्योंकि कौन से ऑफिसर को शिकायत करनी है, ये सब चीज़ें क्या होंगी उसको सिखाई जाएंगी। किसमें, किसमें सिखाई जाएंगी आपको, उसके माध्यम से। जैसे यहाँ पे आपको देख रहे हैं टेक्निकल इशू हो गया छोटा सा कि हम अपने पेज से बाहर आ गए, तो इन सब चीज़ों को ऑपरेट करने के लिए हमें कुछ ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, तो वो काम जो है वो अच्छे से करेंगे, इसलिए बिना ट्रेनिंग के हम काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो प्रशिक्षण ज़रूरी होता है और ये बड़े लेवल पे काम हो रहा है तो इसका प्रशिक्षण जो है और बहुत बड़े स्तर पे होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए काम कर रहे हैं, जो कि आजकल के लिए बहुत बड़ी समस्या है। आप देख रहे हैं कि ठंड के सीज़न में बहुत ज़्यादा प्रदूषण फैल जाता है। आगे देखते हैं functions of the central control board. The board organizes a comprehensive awareness program. हमने अभी देखा कि प्रोग्राम टेक्निकल ट्रेनिंग प्रोग्राम करता है, अब क्या कर रहा है वो अवेयरनेस प्रोग्राम भी कंडक्ट करा रहा है। कैसे करेगा वो awareness program on water pollution through mass media and also publishes data regarding water pollution. Board जो है मास मीडिया के माध्यम, मास मीडिया में आप जनरली ले सकते हो, आप टीवी को ले सकते हो, न्यूज़पेपर को ले सकते हो और आजकल सोशल मीडिया तो है ही, ठीक है। इन सब के माध्यम से वो क्या करते हैं, जल प्रदूषण पर एक व्यापक जागरूकता अभियान चलाते हैं और इन तरह इसके लिए वो कार्यक्रम आयोजित करते हैं। और इसमें वो क्या करते हैं, वो डेटा भी बताते हैं कि कहाँ कौन सी जगह पे कितना प्रदूषण है और कितना काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि हर जगह तो प्रदूषण एक बराबर होता नहीं है, कहीं पे बहुत ज़्यादा होता है और कहीं पे जगह बहुत साफ भी होता है। आप अपने इंडिया में देख सकते हैं वैरायटी है, कहीं पे घाटी एरिया है, मतलब बहुत ज़्यादा अगर पेड़ पौधे हैं, पहाड़ है, माउंटेन्स हैं, तो वहाँ पे क्या है प्रदूषण कम होगा। लेकिन सिटीज़ में अगर देखोगे, बड़ी-बड़ी सिटीज़ में, तो वहाँ पे जहाँ इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पे क्या होगा, प्रदूषण बहुत ज़्यादा होगा। तो उन जगहों पे नियंत्रण की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया पे ज़्यादा प्रदूषण होता है तो वहाँ पे काम करने की भी, जागरूकता फैलाने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आगे देख लेते हैं, the board modifies the rules in consultation with the state boards on standards of disposal of waste. मतलब बोर्ड जो है वो कचरे के निपटान और के मानकों पर, मानकों मतलब स्टैंडर्ड पर राज्य बोर्डों के परामर्श से नियमों में संशोधन करता है। मतलब क्या बोलना चाह रहे हैं यहाँ पे, बोर्ड जो है वो स्टैंडर्ड मतलब मानक, एक मानक मतलब एक पर्टिकुलर, अ, डेटा सेट करेगा, मतलब एक पर्टिकुलर पॉइंट सेट करेगा कि इस मानक पे अगर जो है समझ लो आप नंबरिंग देखते हो वन से लेकर टेन तक में नंबरिंग होती है। अगर प्रदूषण का स्तर को वन से लेकर one two three four five six seven eight nine ten इस तरीके से अगर डिवाइड किया जाए तो कहीं पर प्रदूषण का स्तर अगर कम है तो वहाँ पे नंबर उसका क्या होगा, ज़्यादा होगा। अगर किसी का प्रदूषण स्तर बहुत ज़्यादा है वहाँ पे तो उसमें प्रदूषण जो है सफाई अगर क्लीनलीनेस देखेंगे वन से लेकर टेन तक अगर नंबरिंग देखेंगे तो जिसको टेन या नाइन नंबर मिले वहाँ पे प्रदूषण क्या बहुत कम है। अगर किसी को कम मार्क्स मिले हैं तो मतलब वहाँ पे प्रदूषण गंदगी जो है वो ज़्यादा है। तो इस तरीके से वो एक स्टैंडर्ड सेट करेगा कि अगर कोई जो है पाँच से अगर <clears throat> हम लोग वन से लेकर टेन तक करें तो पाँच जो है स्टैंडर्ड मान लेते हैं, अगर उससे कम है तो वहाँ पे प्रदूषण का स्तर काफ़ी ख़राब है। इस तरीके से वो राज्यों के साथ परामर्श करेगा और काम करेगा, नियमों में संशोधन करेगा। आगे देख लेते हैं, the main function of the central board is to promote the cleanliness, मतलब साफ सफाई पे ध्यान देगा किसके, वाटर के सोर्सेज पे। मतलब और कौन कौन से हैं वो, rivers, lakes, streams and wells in the country. इन सब चीज़ों की वो वाटर सोर्सेज मतलब जहाँ भी पानी है, ताज़ा पानी है, साफ़ पानी है, उन सब चीज़ों को साफ़ सफाई रखने के लिए और ज़्यादा प्रोग्राम, अ, <clears throat> आयोजित करेगा और उसकी सफाई के लिए ध्यान देगा। जैसे ये सब क्या है, पानी के स्रोत ही तो हैं, और इन्हीं, इन्हीं सबसे क्या होती है, बीमारियां फैलती हैं। अगर गंदा पानी हम पियेंगे, गंदा पानी यूज़ करेंगे तो हमें क्या होगी, बीमारियां फैलाएंगी, ये सब जगह महामारी फैलेगी। इसलिए इन चीज़ों को साफ़ करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए क्लीनलीनेस को प्रमोट किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। हमने कंट्रोल बोर्ड <clears throat> मतलब central control board के बारे में देखा। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे स्टेट कंट्रोल बोर्ड के बारे में। तो आपको ये रेफरेंसेस आपको पता ही है कि हम कौन सा फॉलो कर रहे हैं, लिंक आपको दिया हुआ है। आपको ये चीज़ टैगलाइन को याद कर लेना चाहिए क्योंकि कभी-कभी ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा मार्क गेन करने में बहुत ही हेल्प करती हैं। तो इसका टैगलाइन क्या है, C P C B in pursuit of clean environment. Okay, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। So wait for the next lecture. Thank you. Happy learning, stay focused and connected via our YouTube channel Dhairya Classes. Subscribe this channel for more updates. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको जब भी वीडियो लेक्चर अपलोड हो तो आपको जानकारी तुरंत मिल जाए।